Hello everybody and welcome to my e-lesson. मैं हूं आपका गुरु और आज मैं आपको एक्सेल में जादू करना सिखाऊंगा। जादू मैं आज आपको एक्सेल में एक <laughs> speedometer बनाना सिखाऊंगा। ये देखिए, जैसे जैसे स्पीड बढ़ती जा रही है, घटती जा रही है, speedometer भी बदलता जा रहा है। <laughs> है ना मस्त। <laughs> देखिए, देख रहे हैं आप ये कैसे मूव कर रही है सुई इसकी। वंडरफुल, बहुत ही बहुत ही खूबसूरत दिखता है। आइए अब इसको सीखते हैं बनाते कैसे हैं, ठीक है। अभी तो हमने देख लिया कि ये कैसे काम कर रहा है, मुझे को बड़ा अच्छा लग रहा है इसको बना के। हाँ जी, मैंने सीखा है बनाना, बहुत बहुत सिर खराब हुआ लेकिन बन गया फाइनली। <laughs> बाकी बहुत खुश हूँ, बहुत दिनों के बाद कुछ बहुत अच्छा सा बनाने को, डिफरेंट करने को मिला, कुछ नया। <laughs> ऑलराइट, आइए इसको देखते हैं बनाते कैसे। सीरियसली इतना आसान है बनाना कि दिल खुश हो जाता है। ठीक है, तो इसको करते हैं पहले डिलीट। देखो एक गई कहानी। इसके लिए मैंने कुछ चीजें ध्यान में रखी हैं पहले कि speedometer बनाने के लिए मेरे को कुछ चीजें ध्यान में लेना पड़ा। पहला तो स्टार्ट पॉइंट जो कि 0 रहेगा। इनिशियल सेक्शन मैंने 15 वैल्यू का लिया है, मिडिल सेक्शन मैंने 45 वैल्यू का लिया है, एंड सेक्शन मैंने 40 वैल्यू का लिया है और मैक्सिमम इसकी वैल्यू 100 जा सकती है। ये कैसे मैंने यूज करें अभी अंदर सबके बताऊंगा जब हम ये बताएंगे, जब हमारा चार्ट बनेगा तब बताऊंगा उसमें मैं। और यहाँ पर ये पॉइंटर जो मैंने लिखा है, ये पॉइंटर यानी कि पॉइंटर की स्पीड, जब पॉइंटर कितना होगा तो वो कहां पर दिखना चाहिए, इसकी स्पीड के मान लीजिए ये पॉइंटर की विड्थ कितनी होगी, जो नीडल है वो कितना चौड़ा दिखेगा। और ये एक एंड पॉइंट है, ये भी अभी जब ये चार्ट बन रहा होगा तब मैं आपको समझाऊंगा क्या है। ठीक है, आइए चलिए यहां पे करते हैं इंसर्ट, और इंसर्ट करेंगे हम हमारा एक Doughnut chart. Doughnut chart एक लेने के बाद, Doughnut chart लेने के बाद हम उसमें डेटा सेलेक्ट करेंगे। और इसमें हम जो डेटा सेलेक्ट करेंगे वो होगा हमारा पहला speedometer सीरीज का नाम दे रहे थे हम, और इसका डेटा क्या होगा, ये इसका डेटा होगा। ऑलराइट, अभी ये देख रहे हो, अब इसको क्या है कि अभी इसको अलाइनमेंट हमें थोड़ा करना पड़ेगा। अलाइनमेंट कैसे करेंगे आइए मैं आपको बताता हूं। इसको हम करेंगे राइट क्लिक, ठीक है, फॉर्मेट डेटा सीरीज पे जाएंगे और यहां पे आपको रोटेशन दिख रहा है, इसको जैसे मैं चेंज करता जाऊंगा ये रोटेट होता जाएगा।
और मेरे को ये रोटेशन चाहिए, यस, ठीक है। अब जो है ये जो इनिशियल 15 है ना, वो ये रहा रेड, मिडल ये रहा वो 45 और लास्ट ये 40 यहां पर रहा। इसको हम हाइड कर देंगे, इसको दिखाने की जरूरत ही नहीं है। इसको सेलेक्ट करो और चूंकि ये सेक्शन ओपन हो रखा है, फिल में जाओ और इसको कर दो नो फिल, ठीक है। इसको कर देते हैं रेड कलर, फिल में जाते हैं, सॉलिड फिल करते हैं और इसको कर देंगे हम रेड। और यहाँ पे जाएंगे, फिल करेंगे और सॉलिड में जाएंगे और इसको कर देंगे हम येलो, ठीक है। और फिर हम यहाँ पर जाएंगे और फिल में जाएंगे और सॉलिड में जाएंगे और इसको हम कर देंगे G for green, alright. और इसको कर देंगे हम क्लोज, इनकी हमें जरूरत नहीं है। ये हमारा एक बेसिक speedometer का हिस्सा बन गया। अब हमको डालना है एक पॉइंटर, ठीक है। अब पॉइंटर में क्या रखना है कि जो यहाँ पे पॉइंटर की स्पीड आपने दिखानी है यहां से कि भाई 1 यहाँ पे है, 100 यहाँ पर है, राइट। लेकिन अब एक्चुअली नीचे भी तो 100 है, है ना, वो हमने हाइड करा हुआ है। तो उसके लिए एंड वैल्यू हमने क्या रखेंगे कि 200 माइनस इन दोनों का सम। ये पॉइंटर एक सेल की वैल्यू लेगा, ये 69 की वैल्यू लेगा, तो इन दोनों को 200 में से माइनस करना है। इसलिए एंड में हमने ध्यान रखना है कि जो एक फॉर्मूला लगेगा, इसको बस आप फॉर्मूला की तरह समझ लीजिए कि जहां पे एंड लिखा है यहां पे आपने लिखना है 200 माइनस इन दोनों का सम, ठीक है। अब हम यहां पे वापस क्लिक करेंगे और हम जाएंगे डिजाइन में और करेंगे सेलेक्ट डेटा। सेलेक्ट डेटा में हम करेंगे ऐड, और ये देख रहे हैं बाहर एक नया रिंग ऐड हो गया, डोनट ऐड हो गया, राइट। अब मैं इसको क्या करूंगा, इसको सीरीज का नाम दे दूंगा मैं पॉइंटर, और इसका जो डेटा रहेगा मैं इसको यहां से कर दूंगा डिलीट, और ये इसका डेटा है, ओके, ठीक है। अब एक्चुअली इसको हमें अब इसको सेलेक्ट करने के बाद इसको कन्वर्ट करना है एक पाई चार्ट में, तो इसको हम राइट क्लिक करेंगे। अभी तक ये डोनट चार्ट बना था, चेंज सीरीज चार्ट टाइप में जाएंगे और जाएंगे पाई में, और ये वाला पाई सेलेक्ट कर लेंगे हम, ठीक है। और डोनट इसके पीछे छुप गया है और पाई यहां पर आ गया। अब इसकी अलाइनमेंट देख रहे हैं, इसकी अलाइनमेंट हमको सही करनी है, ठीक है। इसको राइट क्लिक करते हैं डेटा सीरीज, इसकी अलाइनमेंट पिछले अलाइनमेंट के बराबर ही करनी है। पिछले अलाइनमेंट जो थी हमारी 270 पॉइंट की थी। आप यहां से भी देख सकते हैं कि ये जो सेंटर वाली लाइन है और ये एक लेफ्ट में आने चाहिए, एक साथ एक स्ट्रेट होने चाहिए, ठीक है ना। ये लाइन ये लाइन सेम होनी चाहिए। तो ये 271 270 पॉइंट्स पे होती है, ठीक है। अब हम जाएंगे यहां पर, इसके ग्रीन हिस्सा है ना, इसको हम यहां पे क्लिक करके फिल करके इसको कर देंगे नो फिल। देखिए आपका पीछे का डोनट दिखना स्टार्ट हो रहा है। और ये जो ब्लू हिस्सा है इसको भी हम नो फिल कर देंगे। और ये रहा आपका speedometer. <laughs> और ये जो काली लाइन है, ये लाइन है, इसको कर देते हैं हम ब्लैक फिल करके, इसको कर देंगे ब्लैक कलर से, ठीक है। ये हमारा एक speedometer तैयार हो गया, एज सिंपल एज that. अब देखो मैं वैल्यू बदल रहा हूं। अब जो भी आप यहां पे वैल्यू लिखेंगे, मैंने एक्चुअली रैंड बिटवीन फॉर्मूला लगाया हुआ है, वो आप कुछ भी लगा सकते हैं। 34, 45, 56, 67, 78, सॉरी गलत जगह लिख दिया, 78, 89, 90, 99। ऑसम है ना। <laughs> और एक छोटा सा ट्रिक और करते हैं, आइए इसको जरा पहले वैल्यू देते हैं, चलो 55 देते हैं। यहाँ पे इसको हम क्लिक करेंगे और इसको राइट क्लिक करके हम डेटा लेबल डाल देंगे इसको। अभी नहीं आया, इतने छोटे में क्लिक करना बड़ा मुश्किल होता है। ये नहीं चाहिए, डेटा लेबल यहां पर आ गया जो नहीं चाहिए था। ये वाला डेटा लेबल नहीं चाहिए भाई हमको, हमको यहां पर चाहिए डेटा लेबल। अब आ जाना चाहिए ऐड डेटा लेबल। अभी नहीं आया, सही जगह क्लिक नहीं हो रहा, एकदम बिंदु पे क्लिक करना है उसके। अभी भी नहीं आया, अभी लेके आते हैं इसको। आ गया, ऑलराइट। <laughs> तो 1 आ गया यहाँ पर। ठीक है, अब इसको जैसे ही आप इसको क्लिक करो और यहाँ पे पहले इसके अंदर एक बार क्लिक कर दो, हो गया क्लिक। अब फॉर्मूला बार में चले जाओ और is equal to ये कर दो, तो जो भी ये स्पीड रहेगी वो यहाँ पे लिखा आ जाएगा। नहीं हुआ क्या, ये यहाँ पे गए is equal to ये, अब आ जाना चाहिए।
ओहो बाबा, छोटा सा क्लिक करना पड़ता है। Is equal to, हाँ हो गया फाइनली। अब आप जो भी लिखेंगे वो यहाँ पे आता जाएगा। आप चाहें तो इसका फॉन्ट बड़ा कर सकते हैं। हे भगवान, <laughs> होम पे जाएंगे और इसका फॉन्ट हम यहाँ से ऐसे कर देंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे आप स्पीड बढ़ाते जाइए, घटाते जाइए, बन गया ना। इसको थोड़ा सुंदर कर सकते हो आप, बैकग्राउंड में जाके यहाँ पे फॉर्मेट में जाओ और इसका आउटलाइन शेप जो है, आउटलाइन फिल कर दीजिए ग्रे वाइट, जैसे मैंने ये रखा था। यहाँ से इसको आप बड़ा कर सकते हैं। <laughs> है ना मस्त, कितनी जल्दी बन गया। ये फाइल अवेलेबल है डाउनलोड के लिए myelesson.org पे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। सो अगले वीडियो तक के लिए this is your guru now signing off for the day. Video अगर पसंद आया तो लाइक करना मत भूलना। <laughs> Happy happy Excel learning. Take care, bye bye.